तो दोस्तो भारती साइंटिस्ट ने अब दुनिया का lightest paint तियार कर दिया है इतना light कि 1.3 kg में ही एक पूरा plane paint हो सकता है यकिन नहीं है तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हो पताया गया है Indian scientist made the world's lightest paint the whole plane can be painted in just 1.36 kg सो पूरी बात क्या है आए जानते इस वीडियो बे now recently यहाँ पर Indian origin के एक scientist है देबाशियस चंदा जो की University of Central Florida में काम करते और इनकी एक research में ये एक काफी बड़ा innovation किया गया है जहाँ पर nano scientist ने world's lightest paint तियार कर दिया अब बताया जा रहा है कि ये scientist inspired थे butterfly के color wings है इस paint में खास बात यह है कि colors का use ना करते बजाए pigments का use किया गया है और इसी reason के चलते ये बन चुका है आज के समय का lightest weight paint ever in fact इसको तो नाम भी दिया गया है plasmonic paint तो अब जानते इसके usage के बारे में now currently Boeing 747 जैसे भारी भरकम entire aircraft को paint करने के लिए 454 kgs of paint यूज किया जाता है तो वहीं अगर हम इस तरह के plasmonic paint को use करें के वल 1.36 kg of paint ही use होगा surprise जी हाँ आगे और भी काफी सारे facts है बताया जाता है कि पूरे एक घर को paint करने के लिए अब 20 लीटर paint की बिलकुल भी जारत नहीं है बस एक can ही काफी है सबसे बड़ा benefit इस paint का ये है कि अगर हम इस paint को use करें 13 to 16 degree Celsius ये paint cooler है compared to any other paint तो practically हैं पर AC का खर्चा काफी बच जाएगा और अगर हम इस तरह के paint को buildings में use करें तो definitely काफी energy efficient इसे बना जा सकता है फिर इसके अलावा सबसे बड़ा फाइदा ये भी है dampness control का इस paint से पूरी तरह से dampness को खत्म ही किया जा सकता है और ये खुद scientist ने claim किया है thickness के बात करें तो 150 nanometer ही cable इसकी thickness है और इसकी वज़े से ये बन जाता है world का lightest paint काफी लोग question होगा कि इस thickness में क्या evenness मिलेगी तो उनको बता दू कि यहाँ पर क्लेम किया गया है कि full color evenness हमें इसमें मिलती है with just this small thickness overall वाकई में काफी कमाल की technology है इस तरह के paint को अगर भरती railway यूज करने लग जाए हमारी वंदी भारत को तो और advance बनाया जा सकता है where electric vehicles में भी इससे efficiency काफी अत्तिक इंप्रूब हो सकती है smart cities में तो ये एक काफी बड़ा वरदान सावित हो सकता है because हमारे infrastructure और buildings को इस तरह के paint से काफी ज़्यादा damp proof और बहुत ही cooler बनाया जा सकता है वैसे आपको क्या लगता है इस paint को अगर भारत यूज करने लग जाए और क्या क्या फाइदे होंगे definitely comments बताइएगा और साथ ही मैं अगर वीडियो जरा से भी informative लगी तो please share कीजे अपने friends and families के साथ भी see you soon in the next video till then goodbye and take care